हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The e nub पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर में हम MA History MHI-06 start करने वाले हैं। लेसन को स्टार्ट करने से पहले थोड़ा सा mhi-06 के बारे में हम स्टडी करते हैं। mhi-06 है क्या, उसको ब्रीफली इंट्रोडक्शन लेते हैं। दोस्तों, mhi-06 का जो हमारे बुक का नाम है, भारत में सामाजिक संरचनाओं का युगों से होता हुआ विकास। इसका मतलब ये है कि भारत के अंदर में जो अलग-अलग टाइम पीरियड पे जो परिवर्तन हुए, ठीक है, जो परिवर्तन हुए, जो विकास हुआ, उसके बारे में हमें स्टडी करना है कि किस टाइम पीरियड में क्या परिवर्तन हुआ। जिसके अंदर में हम बात करेंगे ताम्रपाषाण काल से, ठीक है, पूरा पाषाण ताम्रपाषाण काल से, ठीक है, ताम्रपाषाण काल से लेकर आधुनिक युग तक, पूरा जो आधुनिक भारत है उस हम वहां तक बात करने वाले हैं, जहां पर हम उपनिवेशवाद तक पूरा पढ़ेंगे, ठीक है, कि इन पूरे टाइम पीरियड के अंदर में क्या-क्या परिवर्तन हुआ। जैसे ताम्रपाषाण के अंदर में तांबे का यूज, जहां पर इंसानों द्वारा शिकारी संग्रहणकर्ता का जीवन व्यतीत करना। उसके बाद वहां पे होता है फिर चेंजेस, थोड़ा सा लोह युग आ जाता है, लोहे का उपयोग सीखते हैं। लोहे का उपयोग के साथ साथ में फिर वहां पे धार्मिक परिवर्तन का काल शुरू होता है, जहां पे जैन धर्म, बौद्ध धर्म अपनाते हैं। नए नए वंशों का आगमन होता है, जिसमें मौर्य वंश प्रमुख वंशों के तौर पे जाना जाता है, जिसमें अब वहां पे सामाजिक परिवर्तन देखने के लिए मिलता है। सामाजिक परिवर्तन किस प्रकार का, जिसमें व्यापारिक परिवर्तन, व्यापार का आरंभ होता है, खेतीहर बस्ती, जो अलग-अलग तरह की खेतीहर बस्ती होती है वो देखने के लिए मिल जाता है यहाँ पर, ठीक है। साथ साथ में हमें क्या मिलता है कि जो ग्रामीण समुदाय था वो धीरे धीरे स्विच हो रहा था कहाँ पर, शहर की ओर, ठीक है, शहर की ओर बढ़ रहा था। शहरीकरण व्यवस्था हमें देखने के लिए मिल जाती है। शहरीकरण व्यवस्था के साथ साथ में हमें अलग-अलग तरह की वर्ण व्यवस्था, जातीयगत व्यवस्था देखने के लिए मिल जाती है, जाति व्यवस्था मिलने के देखने के लिए मिलती है, ठीक है। उसके साथ साथ में नए नए वंशों का आगमन, ठीक है, क्षेत्रीय सभ्यता, सीमा दर सीमा बटना, जो क्षेत्र बट रहे थे अलग अलग, ये मेरा राज्य है वो तेरा राज्य है, उस तरह से बटना, ये हमें देखने के लिए मिल जाता है। साथ साथ में दोस्तों यहाँ पे मैं बात करूँ तो आधुनिक युग का शुरू होता है, जहाँ पे अलग अलग तरह के परिवर्तन स्टार्ट होते हैं। परिवर्तन के अंदर में सामाजिक आंदोलन, धार्मिक आंदोलन का शुरुआत होता है, ठीक है। भारत का जो स्वरूप था वो बदलता है। 18वीं शताब्दी तक आते आते संक्रमण का काल कहा जाने लगता है, जहां पर राष्ट्रवादी विचारकों का आगमन होता है, जो समाज सुधारक आंदोलन के तौर पर जाने जाते हैं, ठीक है। नए ऐतिहासिक संदर्भ में जातियों का अध्ययन किया जाना शुरू हो जाता है, ठीक है। ग्रामीण शहरी शीतलता का स्वरूप बढ़ता है, ग्रामीण जो स्वरूप था वो बढ़ता हुआ जाता है, ठीक है। नए नए तरह के आंदोलन होते हैं, औपनिवेशिक नीतियां शुरू हो जाती है, उपनिवेशवाद भारत के अंदर में आ जाता है, उपनिवेशवाद अपने चरम पर होता है, ठीक है। उपनिवेशवाद के अंदर में महिलाओं की स्थिति क्या थी, ठीक है, और सामाजिक स्थिति क्या थी उसके बारे में हम स्टडी करेंगे, ठीक है। सामाजिक भेदभाव, जन विरोध किस प्रकार से रहा वो हम देखेंगे। तो mhi-06 के अंदर में मतलब एक स्टार्टिंग के टाइम पीरियड से लेकर उपनिवेशवाद तक के अंदर में क्या-क्या परिवर्तन हुए, ठीक है, सोसाइटी के अंदर में किस तरह से चीज़ें बदली उसको हम पढ़ेंगे। तो बहुत सारी चीज़ें पढ़ना है, पर इंपॉर्टेंट है, मज़ेदार है, पढ़ेंगे इसको, ठीक है। आज का जो हमारा फर्स्ट लेसन है उसको स्टार्ट करते हैं दोस्तों। ये थोड़ा सा इंट्रोडक्शन था कि आपको पढ़ना है क्या mhi-06 के अंदर में। अब हम फर्स्ट लेसन स्टार्ट करते हैं।
दोस्तों mhi-06 का, का जो फर्स्ट लेसन है उसका नाम है प्राचीन समाज का पुनर्निर्माण, ठीक है, रिक्रिएशन, स्रोतों का विशेष संदर्भ। मतलब मान लो आपको दोबारा से एक समाज को बनाना है, ठीक है, रिक्रिएट करना है, तो आपको सबसे पहले पता होना चाहिए ना कि वो कैसा है, और कैसा है ये जानने के लिए कुछ चीज़ें चाहिए। चीज़ें चीज़ें क्या चाहिए, स्रोत चाहिए कि उसके बारे में, उसके बारे में क्या स्रोत है, क्या रिसोर्स है जिससे हमें पता चले कि वो किस प्रकार का है। तो स्रोत क्या-क्या होते हैं वो आज के इस चैप्टर के अंदर में हमें पढ़ना है, ठीक है। चैप्टर ईजी है, ज़्यादा बड़ा नहीं है और आपको कई बार इसको पता, पता होगा, इवन आप नाइन टेंथ से ये पढ़ते आ रहे हो तो ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं है। तो स्रोत क्या होते हैं, मेनली चार तरह के स्रोत होते हैं, चार तरह के स्रोत होते हैं और इसके अंदर में एक व्याख्या पढ़ेंगे कि किस तरह से लोगों की धारणा क्या है, कॉन्सेप्ट क्या होता है हिस्ट्री को बनाने का, पूरी पुनर्निर्माण करने का, रिक्रिएट करने का, रिक्रिएशन करने का, ठीक है, कॉन्सेप्ट क्या होता है ये हम पढ़ेंगे। तो दो इंपॉर्टेंट चीज़ें इसके अंदर में, चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं स्रोत की बात करूँ दोस्तों, तो यहाँ पे चार तरह के स्रोत आते हैं। पूरा लेखा स्रोत, पूरा लेखीय जो पूरा लेखीय स्रोत होता है उसके अंदर में क्या होता है, पुराना लिखा हुआ स्रोत। पूरा लेखीय स्रोत को अगर आप संधि विच्छेद करोगे ना, बांटोगे, तो पूरा मतलब पुराना, लेख, लेखा मतलब क्या, लिखा हुआ, स्रोत रिसोर्स, पूरा लेखीय स्रोत, जिसके अंदर में पुराना लिखा हुआ कोई भी चीज स्रोत के तौर पे जाना गया। किस तरह की चीज, अभिलेख, कोई भी अभिलेख हुए, ठीक है, अभिलेख हुए, जैसे अशोक के अभिलेख थे, अशोक के अभिलेख के लेखों के बारे में आपने बहुत पढ़ा होगा, ठीक है, अशोक के अभिलेख हो गए, ठीक है, अलग अलग जो राजाओं के द्वारा जो अभिलेख लिखे गए वो सारे इसके अंदर में आते हैं। समुद्रगुप्त के, समुद्रगुप्त हो गया, रुद्रमन हो गया, ठीक है, दिल्ली की जो प्रशासनिक व्यवस्था थी वहाँ पे कई तरह के अभिलेख लिखे गए। दीवारों पे जो नक्काशी की जाती थी, अलग अलग तरह की चित्रकारियाँ की जाती थी, वो भी एक अभिलेखों के तौर पे देखा गया, ठीक है। जो सूचना पट बनाए जाते थे, ठीक है, अशोक के टाइम में अलग अलग तरह के सूचना पट बनाए जाते थे, वो भी एक तरह के अभिलेखों के अंदर में यहाँ पे हम उसको काउंट करते हैं, ठीक है, समझ में आता है। तो पूरा लेखीय विद्या क्या होता है कि जिसके अंदर में हम अभिलेखों का अध्ययन करते हैं और पुरान पूरा लेखीय प्रमाणों के आधार पर, ठीक है, जो प्राचीन जो मतलब विश्व जो प्राचीन आधार पर जो हमें मिले हैं चीज़ें, उसके आधार पर हम उसकी स्टडी करते हैं, तो पूरा लेखीय स्रोत के तौर पर हम उसको जानते हैं। जिसके अंदर मेन क्या होता है, धातु की प्लेटों पर, किसी तरह की धातु की प्लेट पर लिखा हो, ठीक है, पेड़ की छाल पर लिखा जाता था, ठीक है, कछुए की जो खाल होती थी उस पर लिखा जाता था, स्तंभ पे लिखा जाता था, गुफाओं की दीवारों पे लिखा जाता था, इस तरह की जो चीज़ें होती थी, ठीक है, वो हम यहाँ पे पूरा लेखीय स्रोत के अंदर में रखते हैं, ठीक है। पूरा लेखीय स्रोत के अंदर में ध्यान रखना किन चीज़ों पे, अगर कोई धातु पे लिखा गया है, पत्थर पे लिखा गया है, दीवारों पे लिखा गया है, किसी खाल पे लिखा गया है, ठीक है, पेड़ की छाल पे लिखा गया है, तो उन सब चीज़ों को हम पूरा लेखीय स्रोत के अंदर में रखते हैं। दूसरा आ जाता है मुद्रा शास्त्र। मुद्रा शास्त्र वन ऑफ द इंपॉर्टेंट है, ठीक है। मुद्रा शास्त्र स्रोत के तौर पे कैसे ट्रीट करते हैं, तो अब देखो मुद्रा शास्त्र के अंदर में हम बात करते हैं सिक्कों के बारे में कि सिक्कों का प्रचलन कैसे रहा। तो अलग-अलग जो राजा हुए उनका अलग-अलग टाइम पीरियड रहा और सब ने अपने हिसाब से सिक्के चलाए। किसी ने चांदी के, किसी ने सोने के, किसी ने तांबे के, किसी ने लोहे के, किसी ने पत्थर के, किसी ने अलग-अलग डिजाइन के।
सिक्के चले, सिक्कों से हमें पता कैसे चल, क्या क्या चलता है। सिक्कों से सबसे पहले हमें पता चलता है कि राजा, किस राजा ने सिक्के का निर्माण करवाया, कब करवाया, ये हमें पता चल जाता है। ठीक है, एग्जैक्ट टाइम पीरियड क्या था ये हमें पता चल जाता है, उसका मोटिव क्या था ये हमें पता चल जाता है। ठीक है, कि करवाने का रीजन क्या था, उनके कुल देवी देवता कौन है ये पता चल जाता है। कैसे पता चलता है कुल देवी देवताओं के बारे में? क्योंकि सिक्के पे अक्सर उनके कुल देवी देवताओं की फोटो अंकित होती थी। उनका राष्ट्रीय पशु पक्षी क्या थे इसके बारे में पता चल जाता है, पशु या फिर पक्षी क्या थे इसके बारे में हमें पता चल जाता है, क्योंकि कई बार उन पे वो चीज़ें अंकित होती थी। उनका ध्वज, जो ध्वज होता था वो किस प्रकार का होता था वो भी कई बार अंकित होता था, ये हमें पता चल जाता था। वो आर्थिक रूप से कितने समृद्ध थे ये हमें पता चल जाता था। ठीक है, आर्थिक रूप से समृद्ध का कहने का मतलब क्या कि अगर किसी राजा ने सोने के सिक्के बनवा बनवाया है, ठीक है, सोने के सिक्के प्रचलन में लाया है, तो मतलब क्या उनके पास सोने की भंडार है भाई, बहुत सारे सोने होंगे। चांदी के सिक्के, चांदी का होगा, अगर कोई लोहे का चलवा रहा है तो समझ में आता है कि भैया उसके पास ज़्यादा होगा नहीं। ठीक है, तो इस तरह से आर्थिक उनकी स्थिति कैसी थी ये भी हमें पता चल जाता है। ठीक है, उसके बाद में वो धार्मिक तौर पर, ठीक है, धार्मिक तौर पर किस तरह के थे, धर्म क्या मानते थे वो भी हमें पता चल जाता है। ठीक है, सिक्के की बनावट किस प्रकार का था, उनका स्ट्रक्चर किस तरह का था ये पता चल जाता है। किस तरह का उनका जो मतलब कितना विकसित थे वो सिक्कों का निर्माण करने में, क्योंकि पहले के टाइम में आहत सिक्के बनते थे। आहत सिक्के, आहत सिक्के क्या होते हैं, जिसको ठोक पीट कर बनाया जाता है, ठोक ठोक कर बनाया जाता है, उसे आहत सिक्के कहते हैं, मतलब चोट पहुंचाकर बनाना। ठीक है, तो उनकी टेक्नोलॉजी कितनी विकसित थी ये हमें आइडिया मिल जाता है। तो ये सारा कुछ हमें सिक्कों से पता चलता है। अब मैं बात करूं पुरातत्व के बारे में। पुरातत्व मतलब क्या होता है, इसको दोबारा संधि विच्छेद करते हैं। पुरा मतलब पुराना, तत्व मतलब होता है कोई भी वस्तु, कोई भी पुरानी वस्तु के आधार पर जब हम चीज़ों का पुनर्निर्माण करते हैं, रिक्रिएशन करते हैं, तो पुरातत्व कहलाता है। ठीक है, पुरातत्व के अंदर में क्या क्या आती हैं, तो पुरातत्व के अंदर में कोई भी, जैसे मान लो स्मारक हुआ, ठीक है, मृत भांड हुआ। मृत भांड क्या होता है, मिट्टी के बर्तन। ठीक है, कोई भी इमारत हुआ, इमारत के टुकड़े हुए, मिट्टी के टुकड़े हुए, बर्तन के टुकड़े हुए, ठीक है, तो इन सभी चीज़ों को हम पुरातत्व के अंदर में रखते हैं। हड़प्पा सभ्यता का जो स्टडी होता है ऑलमोस्ट वहाँ पे कोई स्रोत नहीं है, वहाँ पे कोई पूरा लेख नहीं, नहीं मिला है हमें, वहाँ पे कोई साहित्यिक स्रोत नहीं है, पूरा लेखी स्रोत नहीं है। ठीक है, वहाँ पे जो मेनली जो सोर्स दिखता है हमें पुरातत्व दिखता है। ठीक है, कि इस तरीके से बना हुआ इमारत, इस तरह से स्नानागार बना हुआ है, तो हमने अपने कल्पना के आधार पर हमने माना कि ये इसका उपयोग इस तरह से करते थे। एग्जैक्ट क्या है हमें नहीं पता, बट हमने कल्पना के आधार पर वो माना। ठीक है, तो इस तरीके से चीज़ें यहाँ पे हम पुरातत्व के अंदर में देखते हैं। साहित्यिक स्रोत क्या होता है, तो साहित्यिक स्रोत मतलब जिस किताबें लिखी गई, ठीक है, अलग अलग तरह के यात्रा वृत्तांत लिखे गए, उसके आधार पर हम जो बात करते हैं, ठीक है, वो साहित्यिक स्रोत कहलाता है। इसका एग्जाम्पल अगर मैं बात करूँ, मौर्य साम्राज्य के अंदर में पढ़ना है, अगर मौर्य साम्राज्य के बारे में जानना है तो सबसे बेस्ट जो सोर्स के तौर पर देखा जाता है इंडिका पुस्तक देखी जाती है जो मेगस्थनीज के द्वारा लिखी गई थी। अर्थशास्त्र पुस्तक जो मौर्य साम्राज्य के अंदर में लिखी गई थी, वो एक इंपॉर्टेंट पुस्तक मानी जाती है। आपको एक क्वेश्चन ऑफ द वीडियो बताना है कि जो मौर्य साम्राज्य की स्रोत के तौर पर अर्थशास्त्र पुस्तक है वो किसके द्वारा लिखी गई थी। बहुत ईजी है, ठीक है, इवन आप सोते उठते बैठते बता दोगे किसका द्वारा लिखी गई थी। चलिए कमेंट करके बताइएगा अर्थशास्त्र नामक पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई थी मौर्य साम्राज्य के टाइम की। तो यहाँ पे मौर्य साम्राज्य के बारे में जानकारी के लिए अर्थशास्त्र हो गया, ये हो गया, इस तरह से हमें इनके बारे में जानकारी मिल जाती है। उसी तरह से जो बायोग्राफी लिखी जाती थी ना, जैसे अकरम अकबरनामा हो गया, बाबरनामा हो गया, तो इस तरह की बायोग्राफी भी बड़े काम की आती थी, ठीक है। तो अलग अलग राजाओं द्वारा जो बायोग्राफी बनवाई जाती थी वो भी बड़े काम की होती थी। यात्रा वृत्तांत, अलग अलग तरह के जो यात्री आते थे उनके द्वारा जो लिखी जाती थी वो, धार्मिक जो किताबें होती थी जैसे जैन धर्म की, बौद्ध धर्म की किताबें होती थी, वो भी उस समय समय की चीज़ें बताने में हमें हेल्प करती हैं। साथ साथ के अंदर में जैसे महाभारत हो गया, महाभारत, रामायण, ठीक है, जो वेद हो गए, ऋग्वेद, यजुर्वेद, ये भी बहुत हद तक हमें स्रोतों के तौर पे उपयोग करते हैं हमारे प्राचीन समाज को पुनर्निर्माण करने के अंदर में, रिक्रिएट करने के अंदर में, ठीक है, समझ में आता है। तो स्रोत आपको समझ में आ गया, तो यहाँ पे ये पहला कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाता है। दूसरा जो हमारा यहाँ पे बात करते हैं व्याख्या की बात करते हैं, तो यहाँ पे दो तरह की चीज़ें आती हैं व्याख्या के अंदर में। उससे पहले मैं थोड़ा सा रफ करूंगा जिससे आपको चीज़ें समझ में आए, और इंपॉर्टेंट है ये व्याख्या वाला, ठीक है, सबसे इंपॉर्टेंट मुझे व्याख्या वाला ही लगा, तो इसको हम फटाफट करते हैं। बहुत सारे स्टूडेंट्स की कमेंट थे कि सर आप MHI-01 नहीं करवा रहे, बाकी लेसन नहीं करवा रहे, तो यार टाइम नहीं बन मिलता है क्योंकि बहुत बड़े बड़े लेसन्स होते हैं आपके और चीज़ें डली हुई हैं, उसके हिसाब से आप एडजस्ट करना पड़ेगा आपको थोड़ा सा। मैं ट्राई कर रहा हूँ कि मैं ज़्यादा से ज़्यादा डालूँ, ठीक है, बट I I मैं मैं बस ट्राई कर रहा हूँ, अपना कोशिश कर रहा हूँ, उसके हिसाब से रिस्पॉन्स भी मिलता है कि अगर मैंने कुछ डाला उसके हिसाब से रिस्पॉन्स भी मिले सामने से, तब मज़ा आता है। जैसे अभी मैंने क्वेश्चन पूछा, आप में से कितने लोग जो उस आंसर देते हो उसके हिसाब से चलता है कि हाँ यार इतने लोग इंगेज हैं इस पे, इतने लोग इंटरेस्ट ले रहे हैं इस वीडियो के अंदर में, तब फिर मज़ा आता है और करवाने में। अगर इंटरेस्ट नहीं दिखा रहा होता है फिर मज़ा नहीं आता, सिंपल सी बात यह है मेरी तो। अब यहाँ पे मैं बात करूँ व्याख्या के अंदर में, तो समझ में आ गया स्रोत ऐसे है। हिस्ट्री को लिखेगा कौन भाई? इतिहासकार, ठीक है, तो उसका कुछ मानना होगा, उसका कॉन्सेप्ट होगा कुछ, ठीक है, उसकी कोई थ्योरी होगी, तो उसकी अलग अलग थ्योरी किस हिसाब से लिखी गई हिस्ट्री, उसके बारे में हम बात करेंगे। तो यहाँ पे दो विचारधाराएं के बारे में हम बात करते हैं। पहला आ जाता है उपयोगितावादी जो थ्योरी थी, उपयोगितावादी थ्योरी, ठीक है, उसके बारे में उसके बारे में हम बात करें। उपयोगितावादी, उपयोगितावादी, ठीक है, उपयोगितावादी अगर मैं इंग्लिश में बात करूं तो यूटिलिटेरियन थ्योरी के तौर पे हम बात करते हैं, यूटिलिटेरियन थ्योरी, ठीक है। इसके अंदर में क्या कहा जाता है कि भारतीय जो समाज है वो अपरिवर्तनशील के तौर पे देखा जाता है कि भारतीय समाज क्या है, एक अपरिवर्तनशील समाज है जिसको बदला नहीं जा सकता है, ठीक है। यहाँ पे जो प्रमुख इतिहासकार के तौर पे देखे जाते हैं बेथम, जेमी बेथम और जेम्स मिल, ये जेमी बेथम और जॉन स्टुअर्ट मिल को यहाँ पे माना जाता है प्रमुख इतिहासकार के तौर पर, ठीक है। ये कहते हैं कि जो भारतीय समाज है उसको हम बदल नहीं सकते, ठीक है। भारतीय समाज के अंदर में नकारात्मक पक्ष पे बल दिया गया, जो नेगेटिविटी है उसके ऊपर बल दिया गया। देखो, हर सिक्के के दो पहलू होते हैं। अब डिपेंड करता है देखने वाले के ऊपर में कि वो नकारात्मक को देखता है या सकारात्मक को देखता है, कौन से पक्ष को देखता है। तो जो उपयोगितावादी दृष्टिकोण रहा उसके अंदर में ज़्यादातर उपनिवेशवादी इतिहासकारों का योगदान रहा, जिसके अंदर में भारत की जो नकारात्मक चीज़ें थी उसको दिखाया गया। भारत के अंदर में विभाजित जो मतलब आपस में लड़ाना था, ठीक है, उस तरह की चीज़ों पे जोर दिया गया, ठीक है। भारत के अंदर में विभाजन के ऊपर में जोर दिया गया, ठीक है, हिंदू मुसलमान लड़ाया गया उसके ऊपर में जोर दिया गया, ठीक है। तो यहाँ पे उपयोगितावादी इस तरह का कॉन्सेप्ट रखते हैं। दूसरा आ जाता है प्राच्यवादी, ओरिएंटल थ्योरी के अंदर में हम बात करें प्राच्यवादी, ठीक है, प्राच्यवादी निरंकुशवाद, प्राच्यवादी निरंकुशवाद जिसके अंदर में बात किया जाता है कि एक राजा के बारे में बात करो, एक राजा के बारे में बात करो या फिर एक ग्राम के बारे में बात करो। यहाँ पे इसके बारे में हम डिस्कस करते हैं कि शिखर पे एक निरंकुश सत्ता बैठ सकता है या फिर एक स्वेच्छाचारी शासक हो सकता है या फिर निम्न स्तर पर एक आत्मनिर्भर गांव, ठीक है। इसके बारे में यहाँ पे दो कॉन्सेप्ट कहा जाता है कि ये राजा या फिर एक स्वेच्छाचारी आत्मनिर्भर गांव के बारे में डिस्कस करता है, जहां पर हिस्ट्री के अंदर में थोड़ा सा परिवर्तन होता है। पहले के टाइम पे क्या था, जो उपयोगितावादी इतिहासकार हुए उन्होंने भारत की कमियां गिनाई कि किस तरह से चीज़ें हैं, भारत की मेन बेसिक चीज़ें नहीं बताई, जैसे धार्मिक आंदोलन भारत के अंदर में किस प्रकार से हुए वो नहीं बताया गया, अर्थव्यवस्था का स्वरूप क्या है अंग्रेजों द्वारा कभी नहीं बताया गया, ठीक है, सांस्कृतिक अभिव्यक्ति क्या है वो कभी नहीं बताया गया, ठीक है, वनवासी संस्कृति क्या है, झूमर खेती क्या है, चरगाहा संस्कृति क्या है, किसाना संस्कृति क्या है, कारीगर को लेकर सौदागर क्या है, अभिजात वर्ग संस्कृति क्या है, ठीक है, कर्मकांड और विरासत क्या है, ये सारी चीज़ों के बारे में कभी उपयोगितावादी के अंदर में नहीं बताया गया। तो उसके लिए प्राच्यवादी निरंकुशवाद का सहारा लिया गया, जिसके अंदर में राष्ट्रवादी विचारक, मार्क्सवादी विचारकों ने इसके ऊपर जोर दिया और ये सारी चीज़ें उन्होंने क्लियर करी, ठीक है, समझ में आता है। ये वाला यहाँ पे कॉन्सेप्ट हो जाता है क्लियर। पर मैं आपको सजेशन दूंगा उपयोगितावादी और प्राच्यवादी को एक बार आप बुक से पढ़िएगा, जिससे आपको और अच्छे से समझ में आए, क्योंकि मैंने बस यहाँ पे थोड़ा सा कॉन्सेप्ट समझाया है, पूरा मैंने बताया नहीं है, ठीक है। तो आपको थोड़ा सा टाइम देकर यहाँ पे पढ़ना पड़ेगा। यहाँ पे एक टॉपिक और है, ठीक है, प्राचीन समाज मानव वैज्ञानिक पठन, मतलब लोगों का पढ़ने का तरीका, अलग अलग तरीके से लोग पढ़ते हैं, अलग अलग चीज़ों को देखते हैं, ठीक है, नज़रिया क्या है लोगों को पढ़ने का, उसके बारे में यहाँ पे आपको बात करना है। पुरातात्विक, पुरातत्व की प्रकृति, किस तरह की प्रकृति है पुरातत्व की, वो बात करोगे। पाठन स्रोत क्या है, किस तरह से क्या क्या पढ़ने के स्रोत क्या हैं, ये पढ़ोगे। तो ये उतना खास इंपॉर्टेंट टॉपिक नहीं है, जो मेनली टॉपिक था वो व्याख्या वाला था, उपयोगितावादी और प्राच्यवादी का, इसको आप थोड़ा सा पढ़ लीजिए। स्रोत वाला आपको पहले से ही आता होगा, थोड़ा सा मैंने बता दिया तो वहाँ पे वो क्लियर हो जाएगा। ये चैप्टर यहाँ पे क्लियर है। आने वाले समय में आगे के जो चैप्टर्स हैं वो मैं धीरे धीरे करवाता रहूँगा आपका, तो आप वीडियो से बने रहिए, चैनल से बने रहिए, जिससे आपको सारी वीडियोस मिल सके टाइम टू टाइम।
दोस्तों, आप सभी से एक रिक्वेस्ट है कि ज़्यादातर जो वीडियो होती है MA History की लेक्चर बेस होती है, ठीक है, तो ट्राई कीजिएगा इसी तरह से समझने का, अपनी नोटबुक लेकर बैठा कीजिए जिससे आपको समझ में आए। अगर फिर भी कहीं पे कोई डाउट रहता है तो आप डायरेक्टली कमेंट करके पूछ सकते हैं, या फिर डिस्क्रिप्शन में सभी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म का लिंक्स दिया हुआ है, वहाँ से डायरेक्टली जाके Join कर सकते हैं। एंड रिक्वेस्ट आप सभी से ये भी है कि अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है, वीडियो वैल्यूबल लगती है, तो लाइक शेयर सब्सक्राइब अपने सभी दोस्तों के साथ ज़रूर कीजिए। और सब्सक्राइब के बगल में एक Join का बटन है, ठीक है, आप एक उनतीस रुपये का पेमेंट करके Join कर सकते हैं, मंथली मेंबरशिप ले सकते हैं, जिससे आपको बेनिफिट हो सकता है, बहुत सारी बेनिफिट्स मिल सकती हैं। तो friends, thank you so much for watching me, thank you so much for listening me, bye bye, take care, all the best.